हरियाणा में होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर भाजपा ने 25 सीटों का पैनल तैयार कर लिया है और जिसमें से 17 नाम तय हो चुके हैं। हरियाणा भाजपा में टिकटों की मारामारी के बीच जीतने वाले उम्मीदवारों के नाम पर मंथन शुरू हो गया है। भाजपा किसी भी ऐसे चेहरे को टिकट नहीं देगी जिसकी जीत में जरा भी संदेह हो। प्रत्येक सीट पर कांग्रेस, जननायक जनता पार्टी, इनेलो और आम आदमी पार्टी के संभावित उम्मीदवारों को ध्यान में रखकर भाजपा अपने संभावित प्रत्याशियों के नाम तय कर रही है। हरियाणा भाजपा के प्रभारी डॉक्टर अनिल जैन, मुख्यमंत्री मनोहर लाल, प्रदेश अध्यक्ष सुभाष बराला और प्रांतीय संगठन महामंत्री सुरेश भट्ट की मौजूदगी में कई घंटे तक चली मैराथन बैठक में सभी नब्बे सीटों पर आए फीडबैक पर चर्चा की गई। बैठक में तमाम तरह की एजेंसियों से मिले फीडबैक को सामने रखकर बातचीत हुई। बैठक में 25 विधानसभा सीटें ऐसी हैं जिन पर तीन तीन संभावित प्रत्याशियों के पैनल तैयार कर लिए गए हैं। इनमें 17 विधानसभा सीटों पर पार्टी को अपने उम्मीदवारों को लेकर किसी तरह की असमंजस नहीं है और यह सत्रह नाम तय माने जा रहे हैं। इन सीटों में पंचकुला, अंबाला छावनी, अंबाला शहर, मुलाना, जगाधरी, यमुनानगर, रादौर, लाडवा, शाहबाद, मारकंडा, थानेसर, करनाल, घरौंडा, पानीपत शहर, इसराना, राई, जींद और टोहाना शामिल हैं। करनाल और टोहाना दो ऐसी सीटें हैं जहां सिंगल नाम का पैनल तैयार हुआ है। करनाल में मुख्यमंत्री मनोहर लाल चुनाव लड़ेंगे, जबकि टोहाना में भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सुभाष बराला दोबारा चुनावी रण में उतरेंगे। बाकी पंद्रह ऐसी सीटें हैं जहां मौजूदा विधायकों को टिकट मिल सकती है। वहीं दो अन्य सीटों पर मौजूदा विधायकों के नाम पैनल में दूसरे और तीसरे नंबर पर हैं। हर सीट पर तीन तीन संभावित दावेदारों के नामों का पैनल तैयार किया गया है। दो दर्जन सीटों पर दोबारा फीडबैक लेगी भारतीय जनता पार्टी। हरियाणा की कोई विधानसभा सीट ऐसी नहीं जिस पर 10 से 20 तक दावेदार नहीं हो। बैठक के पहले चरण में इस लिस्ट को छोटा कर तीन से पाँच नामों तक लाया गया है। पैंसठ ऐसी सीटें हैं जहां तीन से पाँच दावेदार पार्टी की कसौटी पर परखे जा रहे हैं। करीब दो दर्जन सीटें ऐसी हैं जहां पार्टी ने उन्हें दोबारा से फीडबैक के लिए लंबित रख लिया है। इन सीटों पर कांग्रेस व जननायक जनता पार्टी के संभावित उम्मीदवारों के बारे में जानकारी जुटाने के बाद ही तीन तीन सदस्यों का पैनल तैयार किया जाएगा।
25 सितंबर के बाद जाएंगे पैनल, सांसदों की सिफारिश पर होगी रायशुमारी। भाजपा सूत्रों के अनुसार चुनाव की घोषणा के बाद पार्टी पहला पैनल हाईकमान को 25 सितंबर के बाद मंजूरी के लिए भेजेगी। बैठक में सांसदों द्वारा सुझाए गए संभावित उम्मीदवारों के नाम पर भी मंथन हुआ है, लेकिन यह तय नहीं हुआ कि उन सभी को टिकट मिलेगा जिनकी पैरवी सांसदों ने की है। ऐसे किसी भी दावेदार को टिकट नहीं मिलेगी जो पार्टी का पुराना कार्यकर्ता तो है मगर चुनाव जीतने में संशय बना हुआ है। इस तरह भारतीय जनता पार्टी का 25 सीटों पर पैनल तैयार हो चुका है और 17 नाम लगभग तय हो चुके हैं। 25 सितंबर के बाद जो लिस्ट और पैनल की सूची तैयार की है, वह पार्टी हाईकमान के पास मंजूरी के लिए भेजी जाएगी, जिससे संभावना जताई जा रही कि लगभग सताईस और अट्ठाईस सितंबर के बाद ही भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशियों की पहले चरण की सूची जारी होगी। इसलिए भाजपा भारतीय जनता पार्टी के दावेदारों को अभी टिकट के लिए और इंतजार करना होगा।